हेलो दोस्तों, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे difference between vapour compression and absorption refrigeration system के बारे में। दोस्तों, इन दोनों के ऊपर Vapour Compression और Vapour Absorption के ऊपर मैंने सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ ऑलरेडी। ये क्या होता है मैंने आपको बता चुका हूँ, वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे, मेरे वीडियो को लाइक भी कर देना। दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ। Vapour Compression क्या होता है और Vapour Absorption क्या होता है। Vapour Compression में दोस्तों compressor का यूज किया जाता है pressure और temperature को इंक्रीज करने के लिए, ठीक है। जैसे यहाँ पे देख सकते हो आप, compressor का यूज किया जा रहा है आपका pressure को और temperature को इंक्रीज करने के लिए, ठीक है। वहीं एब्जॉर्प्शन साइकिल में आपका pressure और temperature इंक्रीज होता है बाय द जनरेटर। Compression ज़्यादा नॉइस को प्रोड्यूस करता है क्योंकि इसमें वियर टीयर होता है। वियर टीयर क्यों होता है? Compression की वजह से, ठीक है। और यहीं पे कोई आपका मूविंग पार्ट इतना नहीं है, छोटा मोटा पंप है बस, तो यहाँ ये जो क्रिएट करेगा लेस नॉइस क्रिएट करेगा, तो ये एक डिफरेंस हो गया। Supply of energy is low, ठीक है। इसमें एनर्जी जो सप्लाई हो रही है और यहाँ पे जो एनर्जी जो सप्लाई हो रही है वो ज़्यादा हो रही है। क्यों? क्योंकि दोस्तों यहाँ पे हीटिंग कॉइल का यूज़ किया जा रहा है, या तो स्टीम का यूज़ किया जाता है, नहीं तो पेट्रोल का यूज़ किया जाता है, नहीं तो डीजल का यूज़ किया जाता है। वहीं यहाँ पे आपका इलेक्ट्रिक का यूज़ किया जाता है और इलेक्ट्रिक से आपका compressor रन करता है। यहाँ पे more space and less efficient, यहाँ पे less space and more efficient, इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, इसकी जो स्पेस लेता है वो ज़्यादा लेता है और वहीं ये कम लेता है, ठीक है। और अगर इसकी एफिशिएंसी भी और इसकी एफिशिएंसी दोनों सेम है तो ये ज़्यादा एफिशिएंट हुआ क्योंकि ये साइज में भी कम है, तो यही कह रहा है लेस स्पेस लेगा और मोर एफिशिएंट है। मेंटेनेंस इज मोर, दोस्तों इसमें वियर टीयर होता है क्योंकि compressor है, compressor है तो वियर टीयर होगा, वियर टीयर होगा तो ज़्यादा मेंटेनेंस ही मांगेगा, जबकि यहीं पे आपका लेस मेंटेनेंस हो रहा है क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा मूविंग पार्ट नहीं है। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरे वीडियो को लाइक भी करना। Thank you so much.